देखिए प्यारे बच्चों, कक्षा दस में आज पार्ट तीन की प्रश्नावली तीन पॉइंट दो पर हम बात करेंगे। इस प्रश्नावली से संबंधित जितने कंसेप्ट थे वो पिछले वीडियो में हम बता चुके हैं और आप चाहें तो उसको देख भी सकते हैं। प्रश्न निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरणों के युग्म बनाने हैं आपको, ग्राफीय विधि से उनको हल करके ज्ञात करना है। पहला प्रश्न है, कक्षा दस के दस विद्यार्थियों ने एक गणित की पहेली प्रतियोगिता में भाग लिया। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक है तो प्रतियोगिता में भाग होने वाले लड़कों और लड़कियों की संख्या ज्ञात करते हैं। मान लेते हैं लड़कियों की संख्या x है और लड़कों की संख्या y है, तो कुल संख्या हम देख रहे हैं दस है, तो यानी लड़के और लड़कियाँ कुल मिलाकर दस हैं, तो दोनों को जोड़कर हम दस के बराबर लिख देंगे, पहली समीकरण हमारे पास आ जाएगी। ये प्लस का निशान है। यदि लड़कों से लड़कियाँ चार अधिक हैं और लड़के हमारे पास कितने थे, यानी लड़के और लड़कियों की संख्या में चार का अंतर है। इसने कहा लड़कियों लड़कों से लड़कियाँ चार अधिक हैं, यानी लड़कियाँ जो हैं वो चार ज़्यादा हैं लड़कों से, यानी लड़कियों की संख्या में लड़कों की संख्या अगर घटाई जाए तो हमारे पास चार आएगा। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो या आप ऐसे समझ सकते हो कि लड़कियों की संख्या बराबर चार प्लस लड़कों की संख्या। तो लड़कियों की संख्या मान लीजिए हमारे पास एक्स थी, तो एक्स हो जाएगा चार प्लस लड़कों की संख्या जो हमारे पास वाई थी, दोनों को हम जोड़कर लिख देंगे चार प्लस वाई बराबर एक्स, और वाई को जब इधर लाएंगे तो एक्स माइनस वाई बराबर चार। दोनों तरीके से आप ये समीकरण बना सकते हैं। हमारे पास दो समीकरण आ चुकी हैं। अब हम इनके हल निकालेंगे। हल निकालने का तरीका आप जानते हैं कि पहले पहले समीकरण के अगर हमें हल निकालने हैं तो y का मान x के पदों में लिखो, y बराबर दस माइनस एक्स, यहाँ लिखा आपने y x और नीचे लिखा यहाँ पर y, और फिर जब आपने x का मान पाँच लिया तो जब पाँच में से पाँच, दस में से पाँच घटाओगे तो पाँच आएगा। Y का मान छः लिया तो दस, क्योंकि y का मान दस माइनस एक्स है, है ना, यहाँ पर आप देख रहे हैं y का मान जो है दस माइनस वाई है, x का मान दस माइनस वाई है, चाहे y का मान दस माइनस एक्स है, दोनों में से कैसे भी आप समझ सकते हो। यहाँ इसने x का मान दस माइनस वाई लिखा है तो y का मान लेते चलिए आप, चार लेंगे तो दस माइनस चार एक्स का मान छः आ जाएगा, तीन लेंगे तो दस माइनस तीन सात आ जाएगा। दोनों तरीके से सवाल हो सकता है, चाहे y का मान x के पदों में लीजिए चाहे x का मान y के पदों में। दूसरी समीकरण है x माइनस वाई बराबर चार, तो अब x बराबर आ जाएगा चार प्लस वाई। तो जब x बराबर चार प्लस वाई आएगा, ये x और y हैं, तो आप अगर x y का मान यहाँ एक रखते हो तो x का मान चार प्लस एक पाँच हो जाएगा, y का मान दो रखते हो तो x का मान चार प्लस दो छः हो जाएगा। ऐसे हमने तीन बिंदु निकाल लिए, तीन बिंदु दूसरे समीकरण के और तीन बिंदु पहले समीकरण के। यहाँ से बिंदु आए पाँच कौमा पाँच, छः कौमा चार, सात कौमा तीन, इनको हमने ग्राफ में लगा लिया है, ग्राफ में लगाना आपको आता है। फिर दूसरी समीकरण के पाँच कौमा एक, छः कौमा दो, सात कौमा तीन, पाँच कौमा एक ये आ गया, छः कौमा दो ये आ गया, सात कौमा तीन ये आ गया, इन तीनों को हमने मिलाया तो एक ही रेखा पे आ रहे हैं। ये पहली दूसरी समीकरण थी और ये पहली समीकरण है, दोनों एक दूसरे को बिंदु सात कौमा तीन पर काट रही हैं। जब दो रेखाएं एक दूसरे को जिस बिंदु पर काटती हैं वो प्रतिच्छेद बिंदु के जो निर्देशांक होते हैं वही उन दोनों समीकरणों के हल, यानी एक ऐसा बिंदु होता है दोनों समीकरणों को एक साथ संतुष्ट करेगा, यानी x का मान सात और y का मान तीन।
तो हम ग्राफ से पाते हैं कि बिंदु सात कॉमा तीन दिए गए समीकरण का प्रतिच्छेद बिंदु है और जो रैखिक समीकरण युग्म का उभयनिष्ठ हल भी है, यानी x बराबर सात, x कौन था? लड़कियों की संख्या, लड़कियों की संख्या सात आ गई, y बराबर तीन था यानी लड़कों की संख्या बराबर तीन आ गया। अगले सवाल को देखते हैं कि पाँच पेंसिल और सात कलमों का मूल्य पचास है और सात पेंसिल और पाँच कलमों का मूल्य छियालीस है, एक पेंसिल और एक कलम का मूल्य हमें ज्ञात करना है। तो हमने मान लिया कि एक पेंसिल का मूल्य x है और एक कलम का मूल्य y है। तो पाँच पेंसिल और सात कलमों का मूल्य, तो एक पेंसिल का मूल्य x था तो पाँच पेंसिल का कितना होगा? पाँच एक्स। एक कलम का मूल्य हमने y माना था तो सात कलम का मूल्य सात वाई हो जाएगा, यानी पाँच एक्स प्लस सात वाई बराबर पचास रुपये पहला समीकरण आ गया। ऐसे दूसरा समीकरण बस आसानी से आ जाएगा, सात एक्स प्लस पाँच वाई बराबर छियालीस रुपये, ये आ चुका है। अब समीकरण एक और समीकरण दो से हम इसके हल निकालने का प्रयास करेंगे। तो हल निकालने का तरीका आप जानते हैं, या तो x का मान y के पदों में या y का मान x के पदों में। यहाँ पर ये x का मान y के पदों में निकाला गया है, आप चाहो तो y का मान x के पदों में निकाल के भी इसको हल कर सकते हो। तो यहाँ से हमने देखा कि सात वाई इधर जाएगा, पचास माइनस सात वाई, पाँच इसको भाग करेगा तो x बराबर आ गया पचास माइनस सात वाई बटे पाँच। ये x और y का हमने यहाँ एक सारणी बनाई। X का y का मान अब आप यहाँ लगाएंगे अपनी मर्जी से और वो मान लगाएंगे जिससे आसानी से मान निकल आए। तो मान लो पाँच लेते, जैसे पाँच लिया है तो सात पंजे पैंतीस, पैंतीस पचास में से पैंतीस गया पंद्रह, पंद्रह को पाँच से भाग करेंगे तीन, तो x का मान तीन आया। अगर हम यहाँ y का मान जीरो ले लें तो पचास बटे पाँच यानी दस बचेगा x का मान। और अगर हम y का मान यहाँ दस ले लें तो सत्तर, पचास माइनस सत्तर माइनस के बीस, तो ये माइनस का चार बचेगा। ऐसी दूसरी समीकरण ये थी हमारे पास सात एक्स प्लस पाँच वाई बराबर छियालीस, यहाँ से हमने x का मान निकाल लिया छियालीस माइनस पाँच वाई बटे सात। अब यहाँ पर हम y का मान अगर माइनस दो रख दें तो पाँच दूनी दस प्लस छप्पन, छप्पन बटे सात आठ होता है। आप सोचेंगे माइनस दो ही क्यों रखा, क्योंकि माइनस दो रखने से x का मान आसानी से निकल के आ रहा है, पूर्ण संख्या में निकल के आ रहा है। तो कोशिश यही करेंगे कि x और y दोनों के मान पूर्णांकों में निकल के आएँ, तो इसलिए x के ही वो मान सेलेक्ट करेंगे या y के वो मान सेलेक्ट करेंगे हम जिन मानों से आसानी से x के मान भी पूर्णांक आ जाए। तो आप y का मान यहाँ पाँच लीजिए, पाँच पंजे पच्चीस, छियालीस में से पच्चीस घटाइए इक्कीस, और फिर सात दिया इक्कीस, तीन आ गया x का मान। ऐसे यहाँ पर y का मान बारह रखेंगे तो यहाँ पर x का मान माइनस दो आ जाएगा। तो तीन बिंदु यहाँ से आ रहे हैं, आठ कॉमा माइनस दो, तीन कॉमा पाँच, माइनस दो कॉमा बारह। तो यहाँ ग्राफ में देख लेते हैं, आठ कॉमा माइनस दो पहला बिंदु है, तो आप देखिए आठ कॉमा माइनस दो नीचे, ये ये दिखा दिया हमने। फिर कौन सा बिंदु है, तीन कॉमा पाँच, तो x तीन है, पहले x पे चलेंगे और y पाँच है, तीन कॉमा पाँच। इन दोनों बिंदुओं को आपने मिलाया तो तीसरा बिंदु अपने आप ही इसी ग्राफ पर स्थित होगा, तभी आपका ग्राफ ठीक होगा। यानी माइनस दो कॉमा बारह आप अगर देखें तो माइनस दो कॉमा बारह इसी पर होगा, इसमें दिखाया नहीं है लेकिन आपके ग्राफ में दिखेगा। इसके अलावा तीन बिंदु हल यहाँ से आए थे हमारे पास, तीन कॉमा पाँच, दस कॉमा जीरो, माइनस चार कॉमा दस, तो तीन कॉमा पाँच यहाँ से तीन कॉमा पाँच, और दूसरा हल आया था हमारे पास दस कॉमा जीरो, तो तीन कॉमा पाँच और दस कॉमा जीरो ये हुआ, इन दोनों को मिलाया तो तीसरा बिंदु अपने आप ही इस पर आप देख रहे हैं माइनस चार कॉमा दस इसी रेखा पर स्थित है। ये जब हम हल निकालते हैं तो इनमें खास बात होती है कि जितने भी हल होते हैं वो सब उस सरल रेखा पर स्थित होंगे जो सरल रेखा किसी ज-, समीकरण के लिए हम ग्राफ पर बना रहे हैं, वो उसके जितने बिंदु हैं वो सब उसके हल होंगे। तो क्योंकि माइनस चार कॉमा तीसरा हल था तो इसको निकालने की जरूरत नहीं, अपने आप ही इससे पास हुआ। अब हम देख रहे हैं कि यहाँ से ये दोनों सरल रेखाएँ एक दूसरे को बिंदु तीन कॉमा पाँच पर काट रही हैं। इसका अर्थ क्या हुआ कि दोनों रेखाएँ एक दूसरे को तीन कॉमा पाँच पर प्रतिच्छेद करती हैं। जब तीन कॉमा पाँच पर प्रतिच्छेद करेंगी तो ये एक्स का मान तीन और वाई का मान पाँच हो गया। और एक्स हमने क्या माना था? एक्स माना था हमने पेंसिल का मूल्य, वाई कलम का मूल्य, यानी और बिंदु कितना आया है? तीन कॉमा पाँच, यानी एक्स का मान तीन और वाई का मान पाँच। देखिए ये भाषा इसने प्रयोग की है कि ग्राफीय विधि से हल करने के लिए ग्राफ बनाकर हम देखते हैं तो पाते हैं कि तीन कॉमा पाँच दिए गए समीकरण के लिए प्रतिच्छेद बिंदु है, बात सही है, जो इसका हल है। अतः पेंसिल का मूल्य एक्स यानी तीन रुपये हो गया और कलम का मूल्य वाई यानी पाँच रुपये हो गया। अगला सवाल ये उससे संबंधित है जो हमने कल आपको सारणी बनाने के लिए कहा था कि दो समीकरण दी हों तो A one X plus B one Y plus C one बराबर जीरो, तो एक्स का गुणांक ए वन होता है, वाई का गुणांक बी वन होता है, अचर पद सी वन होता है। दूसरी समीकरण भी है तो उसमें एक्स का गुणांक ए टू है, वाई का गुणांक बी टू है और अचर पद सी टू है। या दूसरे तरीके से मैं कहूँ A one upon A two क्या है, एक्स के गुणांकों का अनुपात है दो समीकरणों में। बी वन बटे बी टू जो दो समीकरण है उसमें वाई के गुणांकों का अनुपात है और सी वन बटे सी टू जो है यहाँ पर अचर पदों का अनुपात है। आइए देखते हैं इसको। जैसे इसने कहा है कि इन अनुपातों की तुलना करके हमें ये ज्ञात करना है कि समीकरण द्वारा निरूपित रेखाएँ एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं, समांतर हैं या संपाती हैं। तो ये हमें दे रखा है पाँच एक्स माइनस चार वाई प्लस आठ बराबर जीरो सात एक्स। तो हम पहले निकालते हैं एक्स के गुणांकों का अनुपात यानी पाँच बटे सात, ठीक है, यानी ए वन बटे ए टू पाँच बटे सात, बी वन बटे बी टू वाई के गुणांकों का अनुपात है, वाई का गुणांक वहाँ माइनस चार और छः है, और सी वन बटे सी टू यानी अचर पद यानी आठ और माइनस नौ। तो हम देख रहे हैं कि इनमें से कोई भी आपस में बराबर नहीं है, यानी ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के। आप जानते हैं कि ए वन यानी पाँच बटे सात बराबर नहीं है माइनस छः बटे माइनस चार बटे छः के, यानी ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के। जब भी ए वन बटे ए टू बराबर नहीं होगा बी वन बी टू के, तो आप जानते हैं कि समीकरण का युग्म जो है वो किस प्रकार की रेखाएँ होंगी। इस स्थिति में रेखाएँ प्रतिच्छेद रेखाएँ होती हैं और केवल एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं, यानी समीकरण का एक ही हल निकल कर आएगा, एक ही अद्वितीय हल निकल कर आएगा ये दोनों समीकरण। ऐसे हम यहाँ देख रहे हैं नौ बटे अट्ठारह, तो ए वन बटे ए टू नौ बटे अट्ठारह, बी वन बटे बी टू तीन बटा छः और सी वन बटे सी टू बारह बटे चौबीस। ये सबको हल करके हम देख रहे हैं कि नौ दूनी अट्ठारह, तीन दूनी छः, बारह बटे चौबीस, ये सब एक बटा दो निकल कर आ रहे हैं, यानी नौ बटे अट्ठारह बराबर तीन बटे छः बराबर बारह बटे चौबीस, यानी ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू। और ये स्थिति अगर होती है कि तीनों अनुपात बराबर आ जाए, एक्स के गुणांकों का अनुपात बराबर वाई के गुणांकों का अनुपात बराबर अचल पदों का अनुपात, इस स्थिति में दिए गए समीकरण द्वारा निरूपित रेखाएँ संपाती होती हैं। आप चाहें तो हमने आपको क्वेश्चन भी सॉल्व करवाया था और ग्राफ में भी बताया था, और हमने आपको ये सारणी में भी कल समझा दिया था, आप पिछला वीडियो देख सकते हैं। कल का अर्थ ये हुआ, क्योंकि आप पता नहीं इसको बाद में भी देखें, हो सकता है। तो तीनों आप देख रहे हैं कि अनुपात बराबर है, तो यानी तीनों रेखाएँ, दोनों रेखाएँ आपस में संपाती होंगी। यानी अगर ये पूछ ले हल कितने होंगे, तो संपाती रेखाएँ एक दूसरे को कितने बिंदुओं पर काटेंगे? अनंत बिंदुओं पर काटेंगे। कितने हल होंगे? अनंत हल होंगे। अगला सवाल हो सकता है इससे संबंधित हो। ये तीसरा हो गया, ये आप खुद देखेंगे। यहाँ हम देख रहे हैं कि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू, लेकिन बराबर नहीं आ रहा सी वन बटे सी टू के। तो ये वाली स्थिति कौन सी स्थिति थी? ये स्थिति थी जब दो रेखाएँ समांतर होती थी, तो ये समांतर रेखा की स्थिति आ गई। ठीक है, इसमें हम देख रहे हैं ना तीन बटे एक बराबर है तीन बटे एक के, लेकिन ये बराबर नहीं है दस बटे नौ के, यानी अचर पदों का अनुपात अलग है, तो इसका मतलब ये रेखाएँ आपस में समांतर हैं। ये अनुपात है ए वन बटे ए टू की तुलना करके अब हमें ज्ञात करना है कि समीकरण का युग्म संगत है या असंगत। तो पहले तो ये समझना होगा कि संगत और असंगत क्या होते हैं। संगत वो स्थिति होती है जहाँ पे समीकरणों के हल निकल के आते हैं, और असंगत वो स्थिति है जहाँ समीकरणों के हल संभव नहीं होते। हल क्या होते हैं? हल होते हैं अगर समीकरण को हम ग्राफ में निरूपित करें तो अगर दोनों समीकरणों के दो रेखाएँ होंगी ग्राफीय रूप में, वो अगर एक दूसरे को काटेंगे तो हल होंगे, नहीं काटेंगे तो हल नहीं होंगे। एक बिंदु पर काटेंगे एक हल होगा, एक दूसरे के संपाती होंगे अनंत हल होंगे, समांतर रेखाएँ होंगी तो कोई हल नहीं होगा। ये जो स्थिति है जिसमें कोई हल नहीं होगा, इसी को हम कहते हैं असंगत स्थिति, यानी सिस्टम ऑफ इक्वेशन, यानी युगपत समीकरणों का जो हल है वो असंगत होगा यदि दोनों रेखाएँ परस्पर समांतर हों। और समांतर का प्रतिबंध आप जानते हो क्या होता है, ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर नहीं होगा सी वन बटे सी टू। ये स्थिति मिलती है तो असंगत, और या ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के तो भी संगत होगा, और ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू, यानी तीनों बराबर होंगे तो ये आप जान रहे हो कि संपाती वाली स्थिति होगी, ये भी संगत स्थिति होगी क्योंकि इस स्थिति में अनंत हल होंगे। आप वीडियो को बार बार सुन लें क्योंकि समय के अभाव के कारण हम थोड़ा सा जल्दी आपको समझा रहे हैं, इतना जल्दी भी नहीं है, लेकिन अगर आपको लगता है कि थोड़ा फास्ट हो रहा है तो आप वीडियो को बार बार देख लें। ये समीकरण हमें दे रखी हैं, तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर पाँच और दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर सात। तो हम देख रहे हैं पहले समीकरण में एक्स का गुणांक ए वन है, यानी ए वन बराबर तीन, वाई के गुणांक को बी वन कहते हैं, बी वन बराबर दो और सी वन बराबर पाँच। ऐसे ही यहाँ पर ए टू हो गया एक्स का गुणांक दूसरे समीकरण का, ए टू बराबर दो, बी टू बराबर माइनस तीन और सी टू बराबर सात। अब एक्स के गुणांकों का अनुपात निकालो, ए वन बटे ए टू बराबर तीन बटा दो दोनों समीकरणों में, बी वन बटे बी टू दो बराबर दो बटा माइनस तीन। तो हम ये देख रहे हैं ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के, और जब ये बराबर नहीं है तो समीकरण के कैसी होंगी, प्रतिच्छेदी रेखाएं होंगी, या तो समीकरण रेखा का एक ही हल होगा, यानी ये समीकरणों का युग्म किस प्रकार का होगा, संगत होगा। संगत को इंग्लिश में कंसिस्टेंट कहते हैं, याद रखना।
यहाँ हम देख रहे हैं ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे सी टू हमने निकाल लिया आसानी से, क्योंकि ए वन बटे ए टू आपका एक्स के गुणांकों का अनुपात हो गया दो बटे चार, बी वन बटे बी टू वाई के गुणांकों का अनुपात हो गया, ये आप समझ सकते हैं इतना। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू, यानी एक बटा दो बराबर है, एक बटा दो बराबर नहीं है आठ बटा नौ के। एक बटा दो किसका मान था? ए वन बटे ए टू का, दूसरा एक बटा दो बी वन बटे बी टू का, तीसरा आठ बटे नौ सी वन बटे सी टू का। ये दो बराबर है और ये बराबर नहीं है, इसलिए रेखाएँ कैसी हो गई? समांतर रेखाएँ हो गई। अतः समीकरण के युग्म कैसे हो गए? क्योंकि समांतर रेखाएँ इसलिए असंगत हो गए। अब ये दो समीकरण हमें दे रखी हैं, इन समीकरणों को आपको देखना है। तो पहले हमने एलसीएम लेके थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर लिया, इसमें ये समीकरण निकल आई, एक समीकरण ये है, एक समीकरण ये है। तो हमने यहाँ देखा A one A two B one B two C one C two, ये हमने अनुपात निकाला इनका। अनुपात निकाल के हम देख रहे हैं कि ए वन बटे ए टू ही बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के, यानी समीकरण के युग्म जो है वो संगत है। निम्नलिखित रेखित समीकरणों में से कौन सा युग्म संगत या असंगत है? यदि संगत है तो ग्राफीय विधि से हल ज्ञात करिए, और अगर असंगत है तो कोई ग्राफ बनाने की आवश्यकता नहीं है। चलिए, ये हमारे पास दो सवाल हैं। पहले सवाल हम देख, चार सवाल हैं, पहले सवाल देखते हैं। ये हमारे पास दो समीकरण हैं, हमने ए वन बटे ए टू निकाला, बी वन बटे बी टू निकाला, सी वन बटे सी टू निकाला, तीनों बराबर आ गए। जब ये तीनों बराबर हैं यानी ये कैसी संख्याएँ हो गई, रेखाएँ हो गई, संपाती रेखाएँ हो गई, इसलिए संगत हैं। अब इनके ग्राफ बनाने की स्थिति आप जानते हो, पहले वाई का मान एक्स के पदों में निकाल कर आप तीन हल निकाल लीजिए। मैं यहाँ डिस्प्ले कर रहा हूँ इसको, आप इसको यहाँ से रोक के थोड़ा सा वीडियो और देख सकते हैं कि ग्राफ इसका इस तरह से आएगा, दोनों रेखाएं एक के ऊपर एक आएंगी, इसके अनंत हल आएंगे और ये संगत होगी। ये दूसरी स्थिति आ गई एक्स माइनस वाई बराबर आठ और तीन एक्स माइनस तीन वाई बराबर सोलह। इसमें संगत असंगत के लिए जांच करने के लिए हमने एक्स के गुणांकों का अनुपात यानी ए वन बटे ए टू बराबर हम देख रहे हैं माइनस एक बटे माइनस तीन, ये भी बी वन बटे बी टू के बराबर है, लेकिन ये सी वन बटे सी टू के बराबर नहीं है, यानी ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर नहीं है सी वन बटे सी टू के। ठीक है, तो इसका मतलब ये असंगत है, हल करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब यहाँ ए वन बटे ए टू यानी दो बटे चार आप देख रहे हैं कितना, एक बटे दो हो गया, एक बटे माइनस दो, ये दोनों ही आपस में बराबर नहीं है। जब ये दोनों बराबर नहीं है यानी ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के, यानी ये संगत है। संगत है तो फिर आप इनके ग्राफ बना लेंगे, ग्राफ बनाना आप जानते हैं, अब बार बार इसको नहीं बताएंगे क्योंकि पहले हम इसमें बहुत सारा बता चुके हैं। ये स्क्रीन पर दिख रहा है, आप इसको देख सकते हैं अपनी हेल्प के लिए। ये अगला सवाल है, दो एक्स माइनस दो वाई माइनस दो बराबर जीरो, चार एक्स माइनस चार वाई माइनस पाँच बराबर जीरो। यहाँ पर हमने देखा ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू बराबर नहीं है सी वन बटे सी टू। ये ए वन बटे ए टू क्या होता है, एक्स के गुणांकों का अनुपात, दो बटे चार हम देख रहे हैं, माइनस दो बटे माइनस चार, चलो ये भी बराबर आ गया एक बटे दो के, लेकिन माइनस दो बटे पाँच इसके बराबर नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू के, लेकिन ये बराबर नहीं है सी वन बटे सी टू के।
तो यह असंगत है, इसमें हल करने की इसको कोई आवश्यकता आपको नहीं है। एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई चौड़ाई से चार अधिक है और अर्ध परिमाप छत्तीस है, इसकी बाग की विमाएँ यानी इसकी भुजाएँ ज्ञात करनी है। और बाग एक आयताकार है, यानी आपके दिमाग में तो आयत ही रहना चाहिए। तो आयताकार बाग की लंबाई हमने एक्स मान ली और चौड़ाई वाई मान ली, और उसने पहले ही कह दिया है कि बाग की लंबाई चौड़ाई से चार अधिक है, लंबाई हमने एक्स मानी है, चौड़ाई वाई है, तो लंबाई बराबर चार प्लस चौड़ाई, तो यानी कि हमारे पास एक्स बराबर आ जाएगा वाई प्लस चार। अर्ध परिमाप, क्योंकि आयता आयताकार है, आयत की परिमाप कितनी होती है, दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई, तो दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई, और वो कह रहा अर्ध परिमाप दो से भाग करो, दो हट जाएगा, दो से दो कट के अर्ध परिमाप का मतलब कितना हुआ, केवल एक्स प्लस वाई। अर्ध परिमाप यानी परिमाप का आधा, यानी परिमाप बटे दो कितना है छत्तीस, तो परिमाप कितना हो जाएगा यहाँ पर, आप छत्तीस को दो से गुणा कर दीजिए, और वैसे भी परिमाप आप जानते हो दो गुणा एक्स प्लस वाई होता है, यहाँ इसने दिखाया भी है लंबाई प्लस चौड़ाई, तो एक्स प्लस वाई बराबर आपके पास छत्तीस आ जाएगा। अब एक समीकरण ये आ रही थी आपके पास, क्योंकि लंबाई जो है चौड़ाई से चार अधिक थी, तो एक्स माइनस वाई बराबर चार, यानी लंबाई में से चौड़ाई घटाओगे तो चार आएगा। दोनों समीकरणों को हमने यहाँ पर हल किया है और हल करने के बाद लंबाई और चौड़ाई यहाँ पर निकल आई है। हल करने का तरीका आप जानते हैं, हम पहले इसको बता चुके हैं, एक बार फिर देख लीजिए चाहे तो। यहाँ से आप देख रहे हैं कि x minus Y बराबर चार है, तो x का मान चार प्लस वाई आ गया, और ये x का मान चार प्लस वाई दूसरे समीकरण में हमने रख दिया, और रखने के बाद यहाँ से y का मान निकल आया, और y के मान को हमने पहले समीकरण में रखा तो x का मान निकल आया, x का मान बीस आया है, y का मान सोलह आया है। एक रैखिक समीकरण दी है और दो चरों में एक ऐसी रैखिक समीकरण लिखनी है आपको ताकि प्राप्त युग्म ज्यामितीय निरूपण जैसा प्रतिच्छेद रेखाएं करती हैं। तो ये I Q पे बेस्ड क्वेश्चन है कि प्रतिच्छेद रेखाएं कहाँ करती हैं, जहाँ ए वन बटे ए टू बराबर नहीं होता बी वन बटे बी टू के। तो आप दूसरी समीकरण ऐसी लिखिए सोचकर जिसमें उस समीकरणों के में ए वन बटे ए टू बराबर नहीं हो बी वन बटे बी टू के, तो दो एक्स प्लस तीन वाई माइनस आठ है तो आप लिख दीजिए सात एक्स माइनस प्लस माइनस एक वाई प्लस तीन बराबर जीरो हो जाएगा। ठीक है, यानी आपको दूसरी समीकरण लिखनी है, पहली तो दे रखी है, अब दूसरी ऐसी समीकरण लिखनी है जिसमें ए वन बटे ए टू बराबर नहीं हो बी वन बटे बी टू। समांतर रेखाओं में क्या होता है कि ए वन बटे ए टू बराबर होता है बी वन बटे बी टू बराबर नहीं होता सी वन बटे सी टू। तो दूसरी समीकरण आप लिखेंगे तो दो एक्स प्लस तीन वाई है तो उसको भी लिख दीजिए दो एक्स प्लस तीन वाई, अचर पद बदल दीजिए क्योंकि दो बटे दो बराबर तीन बटे तीन बराबर माइनस आठ बटे आठ होता तो संपाती होती, माइनस उसको लिख दीजिए दो एक्स प्लस तीन वाई प्लस एक। संपाती रेखाएं इसको गुणा कर दीजिए, संपाती में तो अनुपात तीनों बराबर आने चाहिए, तो जो समीकरण दी है उसको किसी संख्या से गुणा कर दीजिए, दो से तीन से, तीन से गुणा कर दो, तीन दूनी छः, छः एक्स प्लस नौ वाई माइनस चौबीस बराबर ज़ीरो तो वो आ जाएगी संपाती रेखाएँ जो इस रेखा के संपाती होगी। यानी आप समझिए कि आपको इस एक समीकरण दी है, दूसरी समीकरण को जिस तरह से लिखनी है कि उसका जब ग्राफ बनाए हम तो वो प्रतिच्छेद रेखाएँ हों। अब ग्राफ अगर नहीं बनाए तो हमारे पास प्रतिच्छेदी का क्या संबंध है, ए वन बटे ए टू बराबर नहीं होगा बी वन बटे बी टू के, यानी एक्स के गुणांकों का अनुपात बराबर नहीं होना चाहिए वाई के गुणांकों के अनुपात के। तो दूसरी समीकरण ये दिमाग में रख के लिखिए कि एक्स के गुणांकों का अनुपात वाई के गुणांकों के अनुपात के बराबर नहीं होना चाहिए। ये यहाँ पर इसने लिखा भी है, आप इसका उदाहरण भी देख सकते हो, जो हमने बताया वो भी लिख सकते हो। स्क्रीन पर आपके डिस्प्ले हो रहा है। अगला है कि समीकरण को एक ग्राफ बनाइए, एक्स अक्ष पे बने त्रिभुजों के शीर्षकों के निर्देशांक ज्ञात कीजिए, त्रिभुजाकार पटल छायांकित कीजिए। देखिए इसमें तो हम बात नहीं करेंगे कि बिंदु कैसे निकलेंगे, आप जानते हैं दोनों समीकरणों के बिंदु निकाल कर ग्राफ पे पहुंच जाते हैं सीधा, ये ग्राफ आ जाएगा। तो ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को दो कॉमा तीन पर काट रही हैं और ये एक्स अक्ष है, ये त्रिभुज बन रहा है दोनों रेखाओं और एक्स अक्ष के बीच में, इसको हमने शेड कर दिया है। देखिए शेड कर दिया, आपको भी यही करना है, ग्राफ बनाना आप जानते हैं, ठीक है। निम्न रैखिक समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन विधि से हल करिए। प्रतिस्थापन विधि में हम जानते हैं कि एक ये अगली प्रश्नावली आ गई, इसको हम अगले उसमें वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। इसके लिए आप इतना ही आज रखिए, धन्यवाद।